जी, जैसा कि हम जिक्र कर रहे थे कि हमने अपने करिकुलम के अंदर बच्चों की जो एक्सपेक्टेंसीज हैं, कॉम्पिटेंसीज हैं, वो हमने मेंशन किया है कि हम उसे एक्सपेक्ट क्या कर रहे हैं कि कौन कौन सी महारतें उनके अंदर आ जाएं। तो हम देख रहे हैं कि Expected Learning Outcomes हमारे ECCE के क्या होंगे। आ, हमने अर्ज़ किया था कि हमने इन तमाम एरियाज़ के अंदर तीन से लेकर सात तक कॉम्पिटेंसीज मेंशन की हैं और ये वो ज़रूरी बातें हैं जो ECCE के असातिज़ा को अपने बच्चों में पैदा करनी है। जैसे कॉम्पिटेंसी वन ये है कि children will develop an understanding of their likes, dislikes, trends, emotions and self grooming. बच्चों को अपनी ज़ात का पता होना चाहिए, उन्हें क्या पसंद है, उन्हें क्या नापसंद है, उनके अंदर ताकत क्या है, कहाँ वो कमज़ोरी महसूस करते हैं। और फिर ये कि देखिए हम अपने आप को क्या समझते हैं। एक छोटा सा नज़रिया तो हर बच्चे का होता है ना। मसलन वो ये समझता है कि दूसरे लोग उसको अहमियत दे रहे हैं या नहीं, या वो ये समझता है कि दूसरे लोग उसको इग्नोर कर रहे हैं, और ये कि क्या वो बड़ों में छोटा है या छोटों में बड़ा है। तो ऐसी सूरत में भी बच्चे का एक सेल्फ कॉन्सेप्ट होता है और ये सेल्फ कॉन्सेप्ट दिलाने में उस्ताद उसकी मदद कर सकता है। दूसरी कॉम्पिटेंसी ये है कि children will be willing to share and work in collaboration with their peers, teachers, family and neighbors regardless of gender. अब देखिए, जो छोटा बच्चा है, आपको पता है कि एक मिनट के लिए भी आप किसी छोटे बच्चे को तन्हा छोड़ दें वो घबरा जाता है। तो जाहिर है वो एक सोशल बीइंग है, बचपन से ही उसने अपनी माँ को या अपने केयर गिवर को देखा है। तो ऐसी सूरत में तन्हाई उसके लिए बहुत मुश्किल है, बड़ी यूँ समझे अजाब है, बड़ा उसके लिए तकलीफ़ दह अमर है। तो ऐसा अक्सर होता है कि माएँ आपको शिकायत करती नज़र आती हैं कि बच्चा जो है वो मुझे छोड़ता नहीं या वो चाहता है कि मैं उसके करीब रहूँ। तो बात ऐसी है कि बच्चे जो हैं वो हमेशा अपने पेरेंट्स से, अपने सिबलिंग से, अपने करीबी रिश्तेदारों से, केयर गिवर से, और जब स्कूल जाते हैं अपने उस्ताद से और अपने पीयर से जो इर्द गिर्द दोस्त हैं उनसे बहुत कुछ सीखते हैं। तो हम ये चाहते हैं कि वो जो कुछ सीखें उसकी क्या नौइयत होनी चाहिए, यानी एक रिफ्लेक्टिव प्रोसेस हमने बच्चों को देना है कि वो उस पर बात करें, उसके अपने और दूसरों के ताल्लुकात को समझने की कोशिश करें और उसमें पॉजिटिविटी लेकर आएँ, जो कि ज़ाहिर है उस्ताद की मदद के बगैर नहीं हो सकता। अगली कॉम्पिटेंसी ये है कि children will develop an appreciation for the diversity of people around them. हम ये समझते हैं कि बच्चों के अंदर इत्तेहाद, यगानगत, मुरव्वत बहुत छोटी उम्र से ही पैदा की जानी चाहिए। अगर वो अपने बचपन में ही ये सीख जाएंगे कि तमाम इंसान बराबर हैं, सबके हकूक़ हैं और सब इंसान अच्छे होते हैं और कोई बहुत बड़ा या कोई बहुत छोटा नहीं, यानी कोई किसी किसी से हकीर नहीं है, तो ये सोच उनके अंदर बाद में पूरी दुनिया के अंदर एक बराबरी का मुआशरा पैदा करने में मदद करेगी।
फिर अगली कंपिटेंसी ये है कि children will develop an understanding of their own religious values. ये बहुत ज़रूरी है। इसके बगैर तो हम मुस्लिम, अगर हम मुस्लिम्स की बात करें या कोई भी रिलीजन होगा तो सब चाहेंगे कि उनका बच्चा अपनी रिलीजियस वैल्यूज़ जो हैं उनको लेके ज़िंदगी में चले। तो उसको पता होना चाहिए वो किस मज़हब से बिलोंग करता है और आ, उसके मज़हब की जो वैल्यूज़ हैं, अकदार हैं, वो क्या हैं, उसके लिए अच्छा क्या है और उसके लिए बुरा क्या है। फिर अगली कंपिटेंसी है कि children will demonstrate a sense of responsibility for self and others in class, school, home and neighbourhood. तो देखिए, uh, एक छोटे बच्चे को शुरू से ही ज़िम्मेदार शहरी बनाना बहुत ज़रूरी है। सिर्फ यही नहीं कि उसको हकूक़ के बारे में बताया जाए कि अच्छा उसको खाना मांगना है या उसको अपनी ज़रूरत की चीज़ें मांगनी हैं या उसको टॉयज़ लेने हैं तो वो शोर मचाना और रोना शुरू करे, लेकिन जब कभी शेयरिंग की बात आए, जब कभी दूसरों के हकूक़ को पूरा करने की बात आए तो उसके उसकी समझ ना हो। तो देखिए, हमारी जो ग्रूमिंग है, पर्सनल ग्रूमिंग, इससे ज़्यादा क्या बेहतर होगी अगर हम ये समझ लें कि दूसरों के क्या हकूक़ हैं और कहाँ तक हम दूसरों के हकूक़ में मदाखलत कर सकते हैं, दूसरे बच्चों की चीज़ नहीं लेनी, नहीं छीननी, उनके हकूक़ को का तहफ़्फ़ुज़ करना है और अपनी चीज़ों को और दूसरे दूसरे की चीज़ के अंदर इम्तियाज़ रखना है। ये सारी बातें हमें उनको समझानी है। फिर हमारी छठी कंपिटेंसी है कि children will learn about and appreciate heritage and culture. तो कहाँ बच्चे रहते हैं, जिस मुल्क में रहते हैं, जिस मुआशरे में रहते हैं, जिस कम्युनिटी में रहते हैं, उसका अदब, उसका एहतराम, उसके तौर, उसके तरीके उनको पता होने चाहिए। देखिए, हराम हलाल का हमारे यहाँ कॉन्सेप्ट है, हमारे यहाँ और बहुत से कॉन्सेप्ट्स हैं, बड़ी वैल्यूज़ हैं, अकदार हैं, घरों के अंदर भी होती हैं, ख़ानदानों के अंदर भी होती हैं, इदारों की भी अपनी अपनी अकदार हैं। तो हम ये चाहते हैं कि हमारे छोटे बच्चे जो हैं उन अकदार के पाबंद रहें। फिर हमारी सातवीं कंपिटेंसी ये है कि children will use common courtesy expressions. उन्होंने कहा कि अपने असातिज़ा जो हमारे ECCE के असातिज़ा हैं उनसे ये कहा जाए कि वो बच्चों को छोटे छोटे कर्टसी वर्ड कहना सिखाएं, कब और कहाँ कहने हैं और क्यों कहने हैं। जैसे please, thank you, sorry, excuse me, इस तरह के वर्ड्स जो हैं वो उनको सिखाए जाएं ताकि हमारे बच्चे शुरू से ही अदब, आदाब और तमीज़ सीख जाएं और मुआशरे के ऐसे शहरी बने कि लोग उनको पसंदीदगी की निगाह से देखें।